आज हम बात करेंगे एक ऐसी बुटी के बारे में जिसे हम संजीवनी, पथर बोड़ी और कामराज के नाम से जानते हैं यह एक ऐसी ओशदी है जो हमेशा जीवत बस्ता में मिलेगी जीव आप इसे जंगल से लाएंगे तोड़के अपने घर में रखिए एक साल, दो साल, तीन साल, दस साल गुजर जाएंगे यह कैसे भी किसी भी डिब्बे में रखने के बाद अब जब भी इसको पाने में डाले यह तोड़के जीवत हो जाएगी एक से आदे घंटे में इसलिए हम इसे संजीवनी बुटी के नाम से भी जानते हैं ऐसी बुटी जो हमेशा मनुष्य को बहुत ही पुराने समय से ताकत और बल की प्राप्ति करती आ रही है इस बुटी का नाम है संजीवनी बुटी और ज अशदी प्रियोग के बारे में बात करेंगे जिसके हमने प्रियोग करके देखा है यहां तक कि सुनने में आया है कि जो महावारत में भी मुगा करता था उनने भी इस अशदी का प्रियोग किया है जी रशीयों ने इस अशदी के प्रियोग जो बताएं जो मैं आपको बता इस और सदी के प्रियोग ऐसे हैं कि आप इसे पानी में तोड़ा सभी हो दीजिए और इसे पीस लीजिए और उस पानी का आप दो से तीन चमच जो पेश्ट बनेगा उसको आप सोज़ शाम पिए और कसरत करें या योगा करते हैं तो उसमें आपको ठकावट नहीं होगी सरी सरीर में बल की ब्रत्थी होगी है और अगर देखते हैं आज हम शुक्राणों इस पंप की क्वाल्टी जो डाउन हो जाती पुर्सों में तो उसमें भी इस आउसदी का बहुत ही अचुग प्रियोग है इसको घिसने के बार जो पेश्ट बनेगा उसे दूद मिलाकर हम पीत हैं तो सरीर में काम उत्जना की ब्रत्थी होती है जो काम उत्जना की कमेंगे हाती देखती हैं ऊष्टतिये साल के 15 वा जो आज यह जेनरेशन से उनको भी कम उत्जना में कमीं हो जाती है अपने जीवन में ऐसे कभी बीमारी उसे घिर जाते हैं तब इस और सदी का प्रिय इसका प्रियोग कीजिए और जैसे आप इसका प्रियोग करेंगे आपको दो से तीन दिन में आपकी बॉड़ी में इसकी पर्टार की कमी जो भी है आपको उसमें आपको इसका अच्छे sa देवने में मिल जाएगा यह बहुत थी अश्यो कोशा थी इसका प्रियोग करें और शुक्त